पशुपालक मित्रहों नमस्कार, वेट अबडिस चैनल में आपका स्वागत है आज हम जानेंगे बक्रियों की महामारी यानी PPR रोग कैसे होता है और इसके लक्षन कौन से है, M रोग थम कैसे करें इस बात की चर्चे हम करेंगे PPR रोग, विशानु जनित एक महतवपुर्ण रोग है जिससे बक्रियों में अठ्यादिक मृत्यू होते है इसलिए प्रिप्यार रोग को बक्रियों में महामारी या बक्री प्लेग के नाम से भी जाना जाता है एक अध्यन के अनुसार PPR रोग से भारत में बक्री पालन के शेत्र में सालाना साड़ी छह हजार करोड रुपए का नुक्सान होता है इसमें मृत्युदर प्राय पचास से असी प्रतिशत तक होती है जो की अध्यादिक गंबीर स्थिति में बढ़कर सो प्रतिशत हो सकती है यह रोग विशेश कर कम उम्ब्र के मेमनों और कुपोशन व परजिवे से ग्रासित बक्रियों में अति घंबीर एवप्रान गातक सिद्ध होता है रोग से निर्मुक्त होकर बक्रियों में जीवन परेंत प्रतिरक्षित हो जाती है तो जानते है इस PPR रोग का कौन सा प्रति नाम का विशानु का संबंध है जिससे यह रोग होता है इस परिवार में मानुजाती में खसरा रोग पैदा करने वाला विशानु भी पाया जाता है PPR विशानु 60 डिगरी सेल्जियस पर एक घंटे रखने पर भी जीवित रहता है परन्तु अल्कोल, इतर, एवं साधारन डिटरजेंट के प्रयोक से इस विशानु का आसानी से नश्ट किया जा सकता है अब जानते हैं इस रोग का प्रसार कैसे होता है मुलता ये बक्रियों और भेडों का रोग है बक्रियों में रोग अधिक गंबिर होता है जिनकी आयू चार महिनें से अधिक और एक वरसे कम हो PPR रोग के लिए अतिसवेदिशिल होते हैं मनुष्य में ये रोग होना असंबव है नजदी की पर्ष या संपर्क और निवास में से बक्रियों में PPR की महमारी फ्यलते है बीमार बक्रि की आख नाक वा मुग के स्त्राव तता मल में PPR वेशनों पाया जाता है बीमार बक्रि के खांसने और चीकने से भी तेजी से प्रशार संबव है तनाव जैसे ढुलाई, गर्बावस्ता, परजीविता, पूरोवर्ती रोग इत्यादी के कारण बक्रियों में PPR रोके लक्षन और ज्यादा से वेदिशिल हो जाती है नईदानिक PPR को निमन परिस्तियों के होने से जोड़ कर भी देखा जा सकता है हाल में विबिन्य आयू की बक्रिया और भेडों का स्थानांतरन अत्वा जमाओ, बक्रियों में बाड़े अत्वाचारे में अकस्मात बदलाओ, सहमों में नए खरीदे गए बगपशुओं को सम्मीलित करना मौसम में बदलाओ, पशुपालन एव आयात निर्यात की निति हाले में उच्च ज्वर यानि 42 डिग्री सेल्सियत बहुत ही आम है, बीमार भक्रियों में नीरस्ता चींक तता आग और नासिका के तरल स्राव देखा जाता है, इस हावसा के दोरान पशुपालक अक्सर शोसता है कि भक्रियों को थंड लग रही है और वह उन्हें सिर्फ से बचाने का प्रहितन करते हैं, दो से तीन दिन के पश्चात मुख और मुखीय सलेश्मा चिल्ली के में छाले और प्लाक उत्पन होने लगते हैं, इसी समय पक्रिया के मुझ से अत्यादुनिक बदबू आने लगती है, पीडा कार मुझ सूजे हुए ओटों के करण चारा ग्रहन करना असंबव हो जाता है, तस पश्चात आखों का चिपचिपा या पीबदार स्त्राव सुकने पर आखों और नाक को एक परस से ढख लेता है, इस जिस से बख्रियों को आख खोलने और सास लेने में तकलिप होती है, जोर आने के तीन से चार दिन पश्चात बख् त्रिवरस्देश्मा युकत अत्वा खोनी दस्त होने लगते है, द्वतिय जिवानुय निमोनिया के कारण बख्रियों में सास फूलना खासना आम बात है, गर्बित बख्रियों में पीप्यार रोक से गर्वपात भी हो सकता है, संक्रमन के एक साप्ता के बीतर बीमर बख् उप्चार क्या है और इसका रोक्ताम कैसे करें, सवरोफ प्रतम पशुपालों को जूनकी स्वस्त बख्रियों की पहिचान कर सीग्रही उन्हें बीमार बख्रियों से अलग बाड़े में रखना महतोपूर्ण है, इसके बाद ही रोगे बख्रियों का उप्चार प्रारंब प्रयोक से मृत्यूदर कम की जा सकती है, पेपड़ों के द्वितिय जीवानुय संक्रमन को रोकने के लिए ऑक्सिटेटर साइकलीन या क्लोटेटर साइकलीन आउशी देया पशुवेदिक के माध्यम से आप दे सकते हैं, आक, नाक, मुग के आसपास के जक्मों की रोगान से दिन में दो बार सपाई की जानी चाहिए, वर्तपान में माना जाता है कि ध्रव चिकिसा और प्रतिजय व्युक दवाव जैसे इंड्रोप्लाक्जसीन और सेप्टिव फोर के साथ पाच प्रतिसयत ब्लोरोग्रिस्यन से मुख से छालो की दुलाई से बक्रियों को अत्य पहिलने पर तुरंथी नदी की सरकारी पशुच की साले में सुचना देनी चाहिए, मूर्द बक्रियों का संपून रूप से जलाकर नश्ट करना चाहिए, साथी साथ बाड़े और बरतनों का शुद्धीकरन भी ज़रूरी है अब देखते हैं इसका बचाओ पैसे करते हैं, बचाओ का एक मातर ही ऐसा असरदार उपाय है जो की लसी करन यानि टिका करन रक्षा PPR या PPR के खिलाब असरदार उपाय है, बक्रियों का ठिका करन ही PPR से बचा होगा एक मातर कारगर उपाय है, PPR का ठिका चार महिनी की उम्रे में एक मीली मातरा में तोचा के नीचे दिया जा सकता है, इससे बक्रियों में तीन साल के लिए प्रती रक्षा आ जाती सभी नरो और तीन साल तक पाली हुई बक्रियों को दोबरा से ठीका करना चाहिए पशुपालक को ठीका करन के तीन हपतों तक बक्रियों को तनाव मुक्त रखना चाहिए तो पशुपालक मित्रो आज हमने PPR यानि कि बक्रियों की महामारी या बक्रियों का प्लेग इसके बा वाला इससे कैसे बचिए इस पारे में हमने चर्चा किये तो जरूर ही आपको इस बात में समझ में आया होगा कि पीप्यार कितना गहरार हो